Hello guys, this is Sai dental vlogs और आज एक नया वीडियो लाने वाला हूं। तो आज का वीडियो का टाइटल होगा कि क्या हर white lesion का बायोप्सी कराना चाहिए, बायोप्सी का कैसी रिपोर्ट आती है, बायोप्सी में और स्क्रेप साइटोलॉजी में या फिर ब्रश बायोप्सी में क्या अंतर है, punch biopsy क्या है और बायोप्सी हमको कब करनी चाहिए, कब रूल आउट करनी चाहिए। तो सबसे पहले आज white लीजन्स के ऊपर थोड़ा सा बस एक देता हूं कि white लीजन्स जो है, जो होते हैं माउथ में डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक हो गया केराटोटिक white lesion और एक हो गया नॉन केराटोटिक white lesion. इसका मतलब ये हमारी जो सारी स्किन है वो केराटिन से बनी होती है। हमारे बाल, हमारे नाखून, हमारी जो स्किन है वो उसमें केराटिन होता है। तो जो सुपरफिशियल लेयर होती है उसको केराटिन उसमें रहता है, ठीक है। तो किसी भी white lesion में केराटिन होता है और नहीं होता है, तो केराटिनाइज्ड लीजन और नॉन केराटिनाइज्ड लीजन। अब केराटिनाइज्ड लीजन में क्या क्या आता है, एक तो हो गया फ्रिक्शनल हाइपरकेराटोसिस, उसके बाद आ गया ल्यूकोप्लेकिया, ठीक है, उसके बाद आपका हो गया ओएसएमएफ। ये सारे केराटोटिक लीजन्स में आते हैं। नॉन केराटोटिक लीजन्स में आ गया जैसे कोई भी प्रकार का बर्न हो गया, जैसे कि हमारा कुछ केमिकल हमने कुछ ले लिया तो बर्न हो गया, या फिर हमने कुछ दवाई, ऐसा होता है ना बहुत लोग एस्पिरिन लगा लेते हैं तो उसमें क्या होता है कि नेक्रोटिक नेक्रोसिस की वजह से व्हाइटिश दिखने लगता है, वो वाइप अप जब उसको हम क्लीन करते हैं तो वो निकल जाता है, कैंडिडियासिस हो गया। तो डिफरेंट डिफरेंट आप इतना डीप में ना सोच के white लीजन्स जो होता है, एक होता है कैंसरस और एक टोटली नॉन कैंसरस होता है। कैंसरस मतलब exactly not cancer, pre cancer. तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि क्या होता है pre cancerous lesions and conditions या फिर पोटेंशियली मैलिग्नेंट डिसऑर्डर्स क्या होता है। तो आज अगर किसी को white lesion है, अगर आप मिरर में देखते हैं या फिर किसी डॉक्टर ने बोला आपको एक व्हाइट स्पॉट है या फिर आपको कुछ रफ लगता है, तो हम कैसे बता सकते हैं कुछ प्रॉब्लम है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे माउथ में अगर आप कुछ एरिया को आप देखेंगे, कोई पर्टिकुलर एरिया आपको बहुत खुरदुरा या फिर रफ लगेगा, ठीक है। अब वो रफ डिपेंड करता है कैसा दिखता है, बहुत बड़ा दिखता है या छोटा दिखता है, तो आप उतना ज्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे उसको, आपको उसको डॉक्टर के पास जाके डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। लेकिन व्हाइट स्पॉट का अगर आपके माउथ में एक महीने से ज्यादा है तो उसकी बायोप्सी करानी जरूरी होती है। पर ऐसा जरूरत नहीं है कि अगर आपके किसी डॉक्टर ने अगर बोला कि बायोप्सी की जरूरत नहीं है तो नहीं है, मतलब ऐसा नहीं कि आपने सोच लिया और बायोप्सी करा ली, वो जस्ट फिजूल खर्चा ही है। लेकिन सबसे पहले अगर आपके माउथ में कुछ भी व्हाइट, जो भी, जो भी खुरदुरा या फिर कुछ ऐसी जगह जहां पे आपको सेंसेशन ना आए या फिर आपको कुछ फील ना हो, तब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। डॉक्टर के पास जाना बहुत जरूरी है फर्स्ट ऑफ ऑल।
जब अगर आपके डॉक्टर ने बोला कि हाँ, एग्जाम्पल कि अगर आपको ल्यूकोप्लेकिया है, तो ल्यूकोप्लेकिया के भी काफ़ी वैरायटीज होती हैं। सिंपल ल्यूकोप्लेकिया होता है, प्लाक टाइप ल्यूकोप्लेकिया होता है, वेरिकोस ल्यूकोप्लेकिया होता है, स्पेकल्ड ल्यूकोप्लेकिया होता है, एरिथ्रोप्लेकिया होता है। तो उसको जानने के लिए हमको उस लीजन की बायोप्सी करानी होती है। अब बायोप्सी का मतलब क्या होता है कि कोई भी एक चमड़ा है उसको थोड़ा सा काट के हम उसको लैब में भेजते हैं, लैब वाला रिपोर्ट देता है पंद्रह दिन में। तो उसमें अगर आपको सिर्फ क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी सेल्स दिखे तो मतलब नॉर्मल है, कोई तकलीफ की बात नहीं है, या फिर केराटिनाइज्ड लेयर है तो वो दिख रही है तो कोई तकलीफ की बात नहीं है। लेकिन अगर उसमें डिस्प्लास्टिक सेल्स दिखे तो उसमें क्या है कि इसका मतलब कि उसमें जो सेल्स हैं वो कैंसरस में बदल रहे हैं, कैंसर सेल्स में बदल रहे हैं, तब हमको सतर्क हो जाना चाहिए। और यूजुअली जो लोग सिगरेट पीते हैं या फिर बीड़ी पीते हैं या फिर गुटखा खाते हैं, पान मसाला, उन लोगों को ज्यादा ये चीजें होती है। तो अगर आपको ल्यूकोप्लेकिया है तो उसकी बायोप्सी, हर केस की बायोप्सी जरूरत नहीं है। अगर आप उस ल्यूकोप्लेकिया में व्हाइटिश जो अपीयरेंस है बहुत ज्यादा व्हाइट दिख रहा हो और उसमें रेडिश रेडिश स्पॉट्स आने लगे तब, और जो ल्यूकोप्लेकिया में अगर बर्निंग सेंसेशन, यूजुअली ल्यूकोप्लेकिया में बर्निंग होती नहीं है, लेकिन अगर आपको ल्यूकोप्लेकिया डायग्नोसिस है और बर्निंग भी हो रही है तो इसका मतलब उसकी बायोप्सी कराना जरूरी है। अब बहुत लोग क्या करते हैं कि सिर्फ ब्रश बायोप्सी कर देते हैं या फिर उसको बोलते हैं स्मीयर साइटोलॉजी। तो उसमें क्या होता है कि सुपरफिशियल लेयर ही हम देखते हैं और वो उतनी कंक्लूसिव नहीं होती है, वो जस्ट स्क्रीनिंग के लिए होती है। तो मेन होती है इंसिशनल बायोप्सी और punch biopsy. इंसिशनल बायोप्सी हम कब करते हैं? जब दो सेंटीमीटर से हमारा लीजन बड़ा होता है तो हम क्या करते हैं कि थोड़ा सा पार्ट ले लेते हैं, बाकी पार्ट को छोड़ देते हैं। एक्सिशनल बायोप्सी क्या होता है कि पूरे लीजन्स को रिमूव कर देते हैं। तो बायोप्सी की रिपोर्ट आने के बाद अगर कैंसर डिटेक्ट होता है, पॉजिटिव आती है रिपोर्ट, तो उसके बाद एक बड़ी सर्जरी होती है जिसमें पूरे लीजन्स को हटाया जाता है। जो वहाँ पे आपका व्हाइट स्पॉट है या फिर कैंसर है, उसके चारों तरफ सर्जरी करके उसको निकाला जाता है। हालांकि बहुत सारी प्रोसीजर्स हैं जो कि एक नॉर्मल वीडियो में बताना बहुत मुश्किल है क्योंकि काफ़ी डीप है ये नॉलेज, और अगर आप इतने डीप नॉलेज में घुसने जाएंगे तो उसमें आपको कंफ्यूजन होगा और आप नर्वसनेस आएगा आपके माइंड में। तो अगर आपके माउथ में white lesion एक महीने से ज़्यादा है तो उसकी बायोप्सी ज़रूर कराएं और कोई भी एंटीऑक्सीडेंट है वो चालू करें। बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट है मार्केट में, जैसे कि वीकोर गोल्ड हो गया, एस एम फाइब्रो हो गया, टर्मिक्स हो गया, या फिर आपके करक्यूमिन कंटेंट जो होता है, जितना भी एंटीऑक्सीडेंट वो आप खा सकते हैं।
तो इन सब स्टेप्स के बाद अगर आपको कैंसर डायग्नोसिस नहीं होता है, नेगेटिव होता है, तो बहुत अच्छी बात है। और सबसे पहले आपको भगवान का शुक्र अदा करना चाहिए कि आपने खाया फिर भी कुछ हुआ नहीं। लेकिन मेरा रिक्वेस्ट आप लोगों से यही है कि जितना भी पान पराग और गुटखा स्पेशली जो होता है गुटखा, वो काफ़ी डेंजरस होता है और काफ़ी ज़्यादा आजकल कैंसर फैल रहा है इसकी वजह से। तो टोटल वो सब चीज़ें बंद करें, उसका सेवन, तंबाकू का सेवन टोटल बंद करें। और इतना एडवर्टाइज आने के बाद भी लोग उसका सेवन करते हैं, समझ में नहीं आता क्यों, फिर भी बहुत ज़्यादा मतलब लोग सफ़र कर रहे हैं। एक्चुअली जिसको होता है उसको नहीं पता चलता है, जो उसके साथ वाले हैं, घर वाले, उनको ज़्यादा तकलीफ होती है। तो इन सब चीज़ों का सेवन बिल्कुल बंद करें। धन्यवाद।